आदित्य हत्या कांड के चोथे दिन मड़ुरा में राजपा के राष्टे धिक्षाश शुतुर्ष कुमार प्रदेश धिक्षटोनास सिंग जिला धिक्ष राजेश सिंग अपने कारे करताओं के साथ पिडित परिवार से मिलकर सांत्वना दिया और कहा जल्द से अब नहीं करती तो आंदरन किया जाएगा साथ ये पक्ष और वे पक्ष पर जम कर बरसे उन्होंने का शिक्षा के मंदिर में इस प्रकार के वार्दात होती है तो बहुत दुख की बात है नवी का इक्षाटर फेस्बुक पर कहता है आज खेला होवे और खेला इस प्रकार होता है कि चाको से गोदगरिक छात्र को मार दिया जाता है और विद्याल लिए प्रशासन भी मान बना रहता है ये बहुत इनन्दनीय है ऐसी घटना समाज को शर्म सार करने वाली है मड़ुरा से रुभतिकमार सिंग करे को अभी तक उसमें किशी प्रकार की ग्रिफतारी नहीं हुए और आज नेताओं का मिलने का जो सिलसिला है वो लागातार लगा हुआ है और इसी करम में आज जिन जिन पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष आशुतोस कुमार आये हुए हैं और उन्होंने भी परिजनों को सं अगर बेरा परिवार अगर सुरक्षित नहीं है तो मैं अपने परिवार को किसके बोड़ों से छोड़ के जाओं कि मेरा परिवार आगे चलके सुरक्षित तो इसलिए में प्रसासा से यह दर्खफास करूंगा कि ऐसे आप लोग करवाई किजिए जिससे इस पब्ली के अंदर आपके प्रती थोड़ा सा मन में थोड़ा प्यार जागे ऐसा काम मत किजिए कि जिससे वो और द्वेस के भावना है अच्छा पुलिस प्रसासान जो कर अगर यह थोड़ी सी और जल्दिवाजी में होती थोड़ा और होता थोड़ा हमारे भी दिल वो तसली होती थोड़ा इस पब्ली को भी तसली होती क्योंकि अब तो ऐसा हो रहा है कि स्कूल में कोई भी अपने बच्चों को भेजने से भी टर रहा है कि कहीं हो सकता है कि परिवार को परसाद नहीं करी है लेकिन मेरे कनेक मलब है कि जो इस दुख के घरी में जो यहां पर खड़े थे उसी को रात को दो बज़े उठा के ले जाती है फूसी उस समय होती है आज मेरे को यह सुचना मिलते कि हाँ उस पांचों बंदों को रात को दो बज़े ग्रिफ्तारी हो गए उपकड़ाए गए उचले गए जेल में चले गए तो इससे जदा मेरे उप फूसी होती है